अमेरिका में एक 15 साल का लड़का इस्टोर में चोरी करते हुए पकड़ा गया और पकड़े जाने पर गार्ड की गिरप्त से भागने की कोशिस करने लगा और इस्टोर का एक सेल्प भी तोट गया और इस परकार उसका अफराद और बढ़ गया और पलिस ने अपनी गिरप्त में लेकर कोट में जज़ के पास पस्तुत किया तो जज़ ने लड़के का जुर्म सुना और लड़के से पूछा क्या तुमने सच में कुछ चुराया था और चुराया था तो क्या चुराया था तो लड़के ने बोला एक bread और एक panear का packet अपनी नजर नीचे जुका कर तो जजज ने पूछा क्यूं चुराया तो लड़के ने बोला मुझे जरूरत थी फिर जजज ने बोला खरीद लेते तो लड़के ने बोला पैसा नहीं था तो जज ने फिर कहा, पैसे नहीं थे, तो घर वालों से ले लेते, तो फिर लड़के ने कहा, घर पर केवल मा हैं, और वो भी बीमार और बीरोजगार है, और ब्रेड, पनीर, मा के लिए ही चु%, तो जज ने फिर से कहा, तुम कुछ काम नहीं करते, कुछ काम कर लो, तो एकवाल के लिए छुटी ली तो जौब से निकाल दिया तो जज ने फिर से कहा तुम किसी से मदद मांग लेते तो बोला सुबह से तक्रीबन पचास लोगों के पास गया लेकिन निरासा ही हाथ लगी और अंत में चोरी करनी पड़ी जैसे ही बहस खतम हुई जज ने अपना पैसा सुनाना सुरू किया और कहा चोरी एक सर्मनाक जुरम है और इस जुरम के हम सभी हगदार है अदालत में मौझूद हर सक्स पर दस डॉलर का जुर्माना लगाया जाता है और दस डॉलर दिये बिना कोई भी यहां से नहीं निकल सकता तो यह कहकर जज ने जीव से दस डॉलर निकाले और पैन उठाया और लिखना सुरू किया इस्टोर पर एक हजार डॉलर का जुर्माना लगाया जाता है और उसने एक भूके बच्चे से गैर इंसानी स्लोक करते हुए पुलिस के हवालिक किया और अगर 24 गंटे में जुर्माना नहीं दिया गया तो इस्टोर सील किया जाएगा फैसला सुनने के बार कोर्ट में मौजुद लोगों के आखों में आसु तो बरसी गए थे और वो लड़का भी बार बार जजच को देख रहा था तो दोस्तों क्या हमारा समाज सिश्टम और अदालत इस तो आप कमेंट में अपनी परतिक्रिया दे सकते ह आज भी ऐसे बहुत सारे लाचा बेवस बच्चे हैं जिनें अपने पेट के लिए ये हतकंडे अपनाने पड़ते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से मैं यही मैसेच आपके सामने दूंगा कि ये अगर ऐसी सिच्वेशन अगर हम किसी के भी सामने आती है तो अपना नुक् आतर समाज बनाने के लिए एक टॉनिक का काम अवस्य करेगा तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ सेयर करें जैहिन जैबारत नमस्कार